हेलो दोस्तों, वेलकम एक और नई इन्फॉर्मेटिव video में। आज की video में हम सीखेंगे किस तरह हम अपने AdSense account जो अगर जो कि आपके YouTube channel के साथ मोनेटाइज हो चुका हुआ है उसका country किस तरह चेंज कर सकते हैं। इसमें बहुत सारे सिनेरियो हो सकते हैं कि आप पहले एक country में काम कर रहे हैं और उसके बाद आप दूसरे country में ट्रांसफ़र हो गए। जैसे कि मैं पहले यूएई में काम करता था, अभी सऊदी अरेबिया में काम कर रहा हूँ। या फिर उसके अलावा कि आप किसी एक country में काम कर रहे थे और उसके बाद अपने होम country में आप वापस परमानेंटली जा रहे हैं तो आपको AdSense account को ट्रांसफ़र करने की ज़रूरत पड़ सकती है। लेकिन अगर आप एक ही country में रहते हुए किसी दूसरे का बैंक अकाउंट नंबर लगाना चाहते हैं उसके लिए तो बहुत आसान तरीका है, लेकिन YouTube ने और AdSense ने अपने country change करने की ऑप्शन नहीं रखी हुई AdSense account के अंदर। उसका प्रॉपर तरीकाकार क्या है वो आज की video में हम लोग डिस्कस करेंगे। इसके लिए आपके पास दो रिक्वायरमेंट्स का होना बेहद ज़रूरी है। एक, आपके पास Gmail id हो, नया Gmail id जिससे आप क्लोज करेंगे उसके बाद नए country के साथ दोबारा से आप उसको लॉगिन नहीं कर सकते। दूसरे नंबर पे आपके पास लास्ट 365 डेज में 4000 पब्लिक वॉच आवर्स होने बेहद ज़रूरी हैं। अगर ये दो चीज़ें की रिक्वायरमेंट आपकी पूरी है तो आप बड़ी ही आसानी के साथ इन स्टेप्स को जो इस video में बताऊंगा इन स्टेप्स को आप फॉलो करेंगे तो आपका जो country है वो चेंज हो जाएगा और आप दोबारा आपकी मोनेटाइजेशन पे भी कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा और आपको सेम टू सेम अर्निंग होती रहेगी। तो चलिए आज की video शुरू करते हैं। मेरा नाम कैसर रहीम है और आप देख रहे हैं e digital technique YouTube channel. चलिए आज की video शुरू करते हैं।
E digital technique.
जैसे अभी हम लोग अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर आ चुके हैं, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ज़ीरो बैलेंस है। इस ज़ीरो बैलेंस के साथ भी हम लोग इसको क्लोज़ कर सकते हैं। अगर थ्रेशोल्ड लिमिट में तो तब भी हम लोग कर सकते हैं। पहले हम लोग इसको चेक करेंगे कि पेमेंट पे क्लिक करेंगे और उसके बाद देखेंगे कि इसमें country कौन सा है। तो आपने यहाँ पे पेमेंट मैनेजर, यहाँ पे आपने ने क्लिक करना है और उसके बाद हम लोग यहाँ पे स्क्रॉल करके यहाँ पे देखें कि यहाँ पे उन्होंने पाकिस्तान लिखना था और पाकिस्तान गलती से फ़लस्तीन लिखा गया है। अगर आप किसी दूसरे country में हैं और वहाँ से आप अपने होम country में या country से दूसरे country में भी अगर जाना चाह रहे हैं तो तब भी आपके पास देखें कि यहाँ पर फ़लस्तीन लिखा है, आपका country का नाम लिखा होगा, इसको हम लोग चेंज नहीं कर सकते। इसमें आप देख सकते हैं कि जिसके सामने पेंसिल का निशान नज़र आ रहा है, इस पेंसिल के निशान वाली जो जगह है आप सिर्फ उसी को चेंज कर सकते हैं और जहाँ पर ये पेंसिल का निशान नहीं आ रहा उसको हम लोग चेंज नहीं कर सकते। उसके लिए हमें इस अकाउंट को परमानेंटली पहले क्लोज़ करना पड़ेगा, फिर एक नए Gmail id के साथ हमें इसको दोबारा से फिर एक अकाउंट बनाना पड़ेगा और फिर हम लोग इसको अपने YouTube channel के साथ अटैच कर सकते हैं। उसके लिए क्या है कि हम लोग अपने यहाँ पे अकाउंट्स वाले जहाँ पे ऑप्शन आ रही है पेमेंट्स के नीचे, हम लोग इस अकाउंट्स वाली ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इस अकाउंट्स वाली ऑप्शन पे जब हम लोग क्लिक करेंगे हमारे सामने कुछ इस तरह से ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर आपकी तमाम डिटेल्स होंगी और यहाँ पर नीचे देखें लिखा हुआ है क्लोज अकाउंट, हम लोग इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर ये देखें कि हमसे सबसे पहले ये पूछ रहे हैं कि अगर आप इस अकाउंट को क्लोज़ कर देंगे तो आप इस AdSense account में पेमेंट रिसीव नहीं कर सकते। तो ठीक है, हम लोग इसको एक्सेप्ट करते हैं। यहाँ पर टिक का निशान लगाया।
और थर्ड नंबर पे है कि अगर आपकी, सेकंड नंबर पे है कि अगर आपकी थ्रेशोल्ड लिमिट से कम अगर वैल्यू होगी तो उस वैल्यू के मुताबिक आपका थ्रेशोल्ड लिमिट से कम होंगे पैसे तो आपको उसकी पेमेंट नहीं दी जाएगी। अगर थ्रेशोल्ड लिमिट के अंदर होगी तो वो आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएगी। तो हम लोग इसको एक्सेप्ट करते हैं जो भी टर्म एंड कंडीशन है। अब आप देखेंगे थर्ड नंबर पे यहाँ पर लिखा हुआ है आ रहा है कुछ चंद एक ऑप्शंस होंगी यहाँ पे कि वेबसाइट हैज़ क्लोज डाउन और इनसफिशिएंट अर्निंग, पुअर एड्स फिल्टरिंग या पुअर एड टारगेटिंग और अदर्स। तो हम लोग इसको अदर्स को हम लोग क्लिक करेंगे और उसके बाद हम लोग नीचे एक्सेप्ट तमाम जितनी भी टर्म्स एंड कंडीशन है हम लोग इसको एक्सेप्ट कर लेंगे और उसके बाद हम लोग क्लोज अकाउंट पे जो इसको नीचे यहाँ पे लिखा हुआ है हम लोग इस पे यहाँ पे हम लोग क्लिक कर देंगे। तो जैसे हम लोग इसको क्लिक करेंगे हमारा जो अकाउंट है ये परमानेंटली डिलीट हो चुका होगा और इसके बाद हमारे ईमेल एक आ गई होगी जिसमें कंफर्मेशन होगी कि हमारा इन्होंने अपना अकाउंट जो है वो क्लोज कर दिया हुआ है। इसको हम लोग चेक करने के लिए क्या है कि अपने ईमेल आईडी पर जाते हैं। यहाँ पे देखें कि मेरे पास एक ईमेल आ चुकी हुई है। मैं इस ईमेल को अगर ओपन करता हूँ तो यहाँ पर अगर हम लोग देख सकते हैं कि your account has was cancelled, इन्होंने हमारा अकाउंट जो है वो कैंसिल कर दिया हुआ है। अब इसके नीचे यहाँ पर देखेंगे बड़ा क्लियर उन्होंने लिखा हुआ है कि अगर आपकी जो दस डॉलर से ज़्यादा अगर आपकी पेमेंट आपके अकाउंट में मौजूद थी तो आपके नेक्स्ट साइकिल जब बाईस तारीख को जब ये ट्रांसफ़र करेंगे तो आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देंगे, और अगर इससे कम हुई तो दस डॉलर से कम हुई तो आपको ये पेमेंट ट्रांसफ़र नहीं करेंगे। तो okay, this is the part of the हम लोग को चेंज करना हमारी मजबूरी है, जितने पैसे भी हम लोग करेंगे। अब हम लोग अब चलते हैं अपने YouTube अकाउंट पर। अब YouTube अकाउंट में हम देख सकते हैं यहाँ पर एक एरर आ चुका हुआ है क्योंकि हमारा चैनल मोनेटाइज था, हमारा स्टेप वन क्लियर है, स्टेप थ्री क्लियर है। ओनली हम लोग नया एक AdSense अकाउंट बनाएंगे और इस YouTube चैनल के साथ अटैच कर देंगे तो हमारा ये चैनल दोबारा से फिर मोनेटाइज हो जाएगा। ये स्टेप वन क्लियर होने का मतलब यही है कि यहाँ पर हमारे एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार घंटे वॉच टाइम जो है वो क्लियर है। चलिए हम लोग यहाँ पर एरर यहाँ पे आया हुआ है, इसके नीचे यहाँ पे देखें कि एक ऑप्शन यहाँ पर लिखी हुई है। हम लोग इस यहाँ पे एरर के नीचे बिल्कुल आप यहाँ पे एक हम लोग क्लिक करेंगे, यहाँ पर हम लोग क्लिक करते हैं। यहाँ पे हम लोग जब क्लिक करेंगे तो हमारे पास से एक दफ़ा ये पूछेगा कि आप इसको वेरीफाई करते प्रोसीड करना चाहते हैं। ठीक है, हम लोग इसको प्रोसीड करना चाहते हैं। तो हम लोग इसको प्रोसीड करने के लिए हम लोग क्लिक करेंगे तो हमसे ये एक दफ़ा ये वेरीफाई करेगा हमारे फ़ोन नंबर को जिससे हमने अपने YouTube चैनल को वेरीफाई करवाया हुआ है। तो ठीक है, मैंने यहाँ पे इसको वेरीफाई करवा दिया हुआ है। इस वेरीफाई करवाने के बाद हम लोग इसको आ जाएगा कि did you have, यहाँ पे हमसे ये ऑप्शन पूछेगा कि आपके पास क्या AdSense अकाउंट मौजूद है या हमारे पास AdSense अकाउंट नहीं है। तो हमारे पास AdSense अकाउंट मौजूद नहीं क्योंकि पहले जो था हम लोगों ने इसको क्लोज कर दिया हुआ है, तो I did not have AdSense account. Okay, और हम लोग इसके बाद कंटिन्यू पे हम लोग क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो हमसे ये पूछेगा कि आप किस जीमेल आईडी पर बनाना चाहते हैं। अब इस बात का याद रखना है कि आपने नया जीमेल आईडी होना चाहिए, सेम उसी जीमेल आईडी पर आप अपना AdSense अकाउंट नहीं बना सकते। ये मेरा नया जीमेल आईडी है जिनके लिए मैं ये बना रहा हूँ।
उनके नए Gmail id पे मैंने इसको क्लिक किया, उसको वेरीफाई करके उसको ओपन किया। अब देखें कि यहाँ पर उसने हमारे YouTube की का जो अकाउंट है उसको उसने पिक कर लिया हुआ है। और हम लोग उसके बाद क्या है कि इसको येस पे क्लिक करेंगे, हमें जो भी AdSense की अपडेट्स आएँ वो हमें मिल जाएँ। यहाँ पर हम लोग अपने country को सिलेक्ट करेंगे, हम लोग किस country को हम अब हम लोग नए किस country में हम लोग ये अकाउंट बनाना चाहते हैं। तो चलें ये मैं पाकिस्तान को यहाँ पर इसको सिलेक्ट करता हूँ, पाकिस्तान ये लिखा हुआ है पाकिस्तान, ठीक है। और इसके बाद इसकी टर्म एंड कंडीशंस हमारे पास आ जाएंगी कि पाकिस्तान की यहाँ पर टर्म एंड कंडीशंस यहाँ पर क्या है, तो ये हम लोगों को एक्सेप्ट करेंगे, उसके बाद कंटिन्यू कर देंगे। इसको कंटिन्यू करेंगे, उसके बाद चंद स्टेप्स हैं, हम लोग नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट, इसके बाद ओके गेट स्टार्टेड। और इसके बाद हम लोग देखें कि यहाँ पर हमें देखना पड़ेगा कि अगर हमारे हम लोग कोई प्रोडक्शन हाउस है तो हम लोग बिजनेस को सिलेक्ट करेंगे, अदरवाइज़ हम लोग इंडिविजुअल को सिलेक्ट करके अपने अपने जो फॉर्म को फिल करना शुरू करेंगे। और इसके बाद हम लोग यहाँ पर ये नीचे देखें कि यहाँ पर हमने वो लीगल नेम लिखना है जिससे हमने अपने अकाउंट को वेरीफाई करवाना है, क्योंकि जैसे हम लोग इसको अकाउंट को वेरीफाई करवाएंगे तो हमारा आईडी कार्ड जो भी होगा उस आईडी कार्ड से हमने इस अकाउंट को वेरीफाई करवाना है, इसलिए हमने नाम वही यहाँ पर लिखना है जिस नाम से आप अपने आईडी कार्ड से अपने अकाउंट को इसको वेरीफाई बाद में करवाएंगे, ठीक है। हमें यहाँ पर नाम लिखना है, नीचे उसका एड्रेस लिखना है, सिटी नेम, और उसके बाद ये लिखिएगा। देखिए मैंने इसको लिखा है, लिखने के बाद हम लोग इसको नेक्स्ट करके हम लोग इसको सबमिट कर देंगे। और उसके बाद यहाँ पर हमसे एसएमएस के थ्रू मोबाइल नंबर जो हम लोगों ने AdSense में लिखा है उसको वेरीफाई करना चाहते हैं, हम लोग एसएमएस को सिलेक्ट करेंगे और सिलेक्ट करने के बाद हमारे पास छः डिजिट्स का एक कोड आ जाएगा हमारे मोबाइल नंबर पे, जो हम लोगों ने यहाँ पर मोबाइल नंबर लिखा हुआ है। तो हम लोग यहाँ यहाँ पे एसएमएस को करके हम लोग इस पर क्लिक कर देंगे और हमारे पास एक सिक्स डिजिट्स का कोड आ जाएगा। यहाँ पर लिखेंगे, सबमिट कर देंगे, तो हमारा ये क्योंकि अकाउंट बन गया हुआ AdSense account. और ये ऑटोमेटिकली चंद मिनट का ये प्रोसेस होगा। उस चंद मिनट के प्रोसेस होने के बाद हमें रीडायरेक्ट कर देगा हमारे YouTube channel पे। अब यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे आ रहा है प्रोग्रेस लिखा हुआ आ रहा है। इस प्रोग्रेस लिखे हुए का मतलब है कि हमारा ये जैसे ही AdSense account अप्रूव हो जाएगा उसके बाद हमारा चैनल जो है ये मोनेटाइज दोबारा से फिर हो जाएगा।
मुझे उम्मीद है कि आपको तमाम स्टेप्स अच्छी तरह समझ आ गए होंगे। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। मुझे अगली वीडियो तक इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम।